Zakir new English teacher के सभी एस्पायरेंट का मैं जाकिर अली एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, Zakir new English teacher English grammar, English vocab और English literature के लिए आपका अपना यूट्यूब चैनल है। दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो एक कमेंट ज़रूर करिए। और दोस्तों आठ सौ अठासी एक सौ पचपन नौ एक सौ पचपन triple eight one double five nine one double five ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों, आपका अपना जाकिर न्यू English Teacher. तो चलिए miscellaneous questions of English literature. जी हाँ, English literature की ये प्रैक्टिस सेट है, तो बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, who called Dryden the father of English criticism? किसने ड्राइडन को फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म कहा था? ठीक है, पीबी शैली ने कहा था, कॉलरिज ने कहा था, जॉन कीट्स ने कहा था, डॉक्टर जॉनसन ने कहा था, किसने कहा था? देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन से हमारे कई क्वेश्चन तैयार होते हैं। तो सबसे पहले हम इसका जो सही आंसर है उसको देख लेते हैं। जी हाँ friend, doctor Johnson, doctor Johnson ने जॉन ड्राइडन को फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म कहा। ठीक है, अब देखिए किसने कहा? डॉक्टर जॉनसन ने। कौन है father of English criticism? John Dryden है। ठीक है, जॉन ड्राइडन क्या है? फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है? Wordsworth's preface to the Lyrical Ballad is believed to be the preamble to romantic <coughs> sorry criticism in which year was it published? तो देखिए, preface to the Lyrical Ballad, ठीक है, ये क्या कहलाता है? The preamble of, इसको क्या कहते हैं? The preamble to romantic criticism कहते हैं। अब ये कह रहे हैं किस वर्ष पब्लिश हुआ, तो इसका सही जवाब क्या होगा? देखिए, लिरिकल बैलेड तो आया था हमारा सत्रह सौ सत्तानवे, वो सॉरी अट्ठानवे में, ठीक है। और इसका जो प्रीफेस इन्होंने ऐड किया था वो अठारह सौ में, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं ये पब्लिश्ड कब हुआ था, लिरिकल बैलेड पब्लिश्ड, तो पब्लिश तो हमारा 1798, सत्रह सौ अट्ठानवे में हुआ था। और इसमें किसी भी पोइट का नाम नहीं था। जब ये पब्लिश्ड हुआ था तो ये बिना नाम का था, ठीक है। इसमें कोई पोइट का नाम नहीं था, ना तो एस टी कॉलेज का था और ना ही विलियम वर्ड्सवर्थ का था, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Poetry is emotion recollected in tranquillity, who has defined poetry in these words. तो poetry is emotion recollected in tranquillity, किसने इसको इन शब्दों से पोएट्री को डिफाइन किया है? कॉलेज ने, वर्ड्सवर्थ ने, मैथ्यू अर्नाल्ड ने या पीबी शैली ने? जी हाँ फ्रेंड्स, तीन नंबर का सही जवाब होगा William Wordsworth. William Wordsworth said poetry is emotions recollected in tranquillity, ठीक है। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीन का सही जवाब विलियम वर्ड्सवर्थ है। तो क्वेश्चन नंबर चार की तरफ चलते हैं। Who gave the concept of art for art sake? Arts for art sake का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? टी एस इलियट ने, मैथ्यू अर्नोल्ड ने, जॉन कीट्स ने, वाल्टर पैटर ने। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, वाल्टर पैटर ने। तो ये आर्ट फॉर आर्ट सेक जो था दोस्तों, ये आपको बता दें, एस्थेटिक मूवमेंट, एस्थेटिक मूवमेंट जो था उसके लिए क्या गया था आर्ट फॉर आर्ट सेक। अब वाल्टर पैटर ने ये कॉन्सेप्ट दिया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव को देख लेते हैं। Who is believed to be the pioneer, pioneer of the so called new criticism? New criticism का पियोनियर, पियोनियर किसे कहा जाता है? टी एस इलियट को, आई ए रिचर्ड्स को, जॉन क्रो रैंसम को, एफ आर लेविस को। पाँच नंबर का सही जवाब क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फाइव का सही जवाब जी हाँ, जे सी रैंसम, ठीक है, सी।
जेसी रेंसो यानी जॉन क्रो रेंसम जो है pioneer of the so called new criticism है। ठीक है, इन्हीं, इन्हीं ने जो इन्हीं को जो है पॉनियर ऑफ न्यू क्रिटिसिज्म कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। Who called Shakespeare's Hamlet an artistic failure? तो ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, तो ये तो होंगे नहीं, ये नहीं होंगे, ये नहीं होंगे। T S Eliot, T S Eliot ने Hamlet and his problem, Hamlet and his problem अपनी जो ऐसे है, अपना जो बुक है उसमें ये इसको लिखा है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। Who was the first literary critic to who said that art is twice removed from reality? ऐसा कौन सा क्रिटिसिज्म है लिटरेरी का जिसने ये कहा था कि जो कला है वो दो तरीके से वास्तव में मिटाती है? तो ये क्विंटिलियन है, प्लेटो है, लॉन्जीनस है, एरिस्टोटल है। सही जवाब क्या होगा सात नंबर का? जी हाँ, प्लेटो ने अपनी जो बुक थी उसमें art is twice removed from reality कहा है। ठीक है, प्लेटो ने अपनी एक बुक जो कही थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। What is the meaning of term एनाग्रो anagnorisis as used by Aristotle in his theory of tragedy? तो इसका सही जवाब क्या होगा? The hero's recognition of tragic end है, the hero's recognition of his adversary है, the hero's recognition of his tragic flaw है, the hero's ignorance about his tragic flaw है। तो ए बी सी डी इन चार ऑप्शन में से सही जवाब कौन सा होगा? दोस्तों अरिस्टोटल ने <clears throat> अपनी जो बुक थी उसमें ये सी वाला कॉन्सेप्ट दिया था। क्या दिया था? The hero's recognition of his tragic flaw. जो हीरो है वो अपना ट्रेजिक फ्ला को जब जान जाता है तो उसे एनार्गो एनाग्नोरिसिस कहा जाता है, एनाग्नोरिसिस। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही जवाब सी है। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर सी है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। Sidney's Apology for Poetry is a defense of poetry against the charges brought against it by John Skelton, Stephen Gosson, Henry Hobart, Roger Ascham. तो क्वेश्चन नंबर नाइन में किसके साथ जा रहे हैं? जी हाँ दोस्तों, स्टीफन गोसेन के साथ जाएंगे। स्टीफन गोसेन की school of abuses, school of abuses के डिफेंस में सर फिलिप सिडनी ने अपॉलोजीज फॉर पोएट्री को लिखा था, ठीक है। और हेनरी होबार्ट तो फ्रेंड यहाँ नहीं है। चलिए, Aristotle uses the term hamartia in the theory of tragedy. What does hamartia stand for? Aristotle ने हमार्सिया का प्रयोग अपनी थ्योरी, जो ट्रेजेडी की थ्योरी है, उसमें किया है। तो हमार्सिया का मीनिंग क्या है? The tragic end of play, the death of tragic hero, <coughs> sorry, the conspiracy hatched by the villain of the tragedy, a weak trait in the character of the hero. तो इन चार ऑप्शन से दस का सही ऑप्शन क्या होगा? तो देखिए जो हमार्सिया है वो हमारा डी होगा। क्या होगा? A weak trait in the character of the hero. जो हीरो का कैरेक्टर होता है उसके अंदर जो वीकनेस होती है वही हमार्सिया है, ठीक है। According to Ben Jonson, according to Ben Jonson the concept of humorous character, ठीक है, कॉमेडी ऑफ ह्यूमर के लिए जाने जाते हैं बेन जॉनसन, ठीक है, इसको ध्यान रखना। तो ये कॉन्सेप्ट जो है ह्यूमरस कैरेक्टर is क्या है? A character whose action are whimsical, a character whose temperament is determined by one of the four fluids in human body, <coughs> sorry, a character who entertained by his dialogue, a character who dominates all other characters by his witty repartee, repartees. तो 11 का सही जवाब क्या होगा? देखिए 11 का जो सही जवाब होगा वो क्या होगा? A character whose temperament is determined by one of the four fluids in human body. हमारे जो शरीर में चार तरह के फ्लूइड्स होते हैं उनमें से एक फ्लूइड होता है जिसे करेक्टर ऑफ ह्यूमर्स बोलते हैं, ठीक है। तो बीस का सही जवाब होगा, ये बेन जॉनसन के अनुसार हमारा सही आंसर है, ठीक है। चलिए हम क्वेश्चन नंबर 12 को देख लेते हैं। An Elizabethan Puritan critic denounced poets as father of lies and caterpillars of a commonwealth. Who was he who used these offensive terms? तो ये किसने इस ऑफेंसिव टर्म को क्या, आ, यूज किया है? हेनरी होवार्ड है, रोजर एस्केम है, विलियम टिंडेल है, स्टीफन गोसन है। तो 12 में सही जवाब क्या होगा? तो देखिए एलिजाबेथन प्यूरिटन थे, वो क्रिटिक भी थे, ठीक है। Poets as father of lies देखिए इन्हें फादर ऑफ लाइज भी कहा जाता है और कैटरपिलर, ठीक है, ये कॉमनवेल्थ सभा जो थी उसके थे। तो जी हाँ, स्टीफन गॉसेन के अलावा ये कोई नहीं थे, स्टीफन गॉसेन ही थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हम जाएंगे डी के साथ। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। What is the meaning of the term peripeteia as used? जो पेरीपेटिया टर्म है इसका मीनिंग क्या होता है? By Aristotle in his theory of tragedy, जो एरिस्टोटल ने अपनी थ्योरी ऑफ ट्रेजिडी में लिया था। तो change in the fortune of the hero from good to bad, fluctuation, fluctuation occurring in the fortune of the hero, constancy in the fortune of the hero, change in the fortune of the hero from bad to good. तो इन चार में से सही जवाब कौन सा होगा? तेरह का सही आंसर, जी हाँ, तेरह का है change in the fortune of the hero from good to bad. अच्छे से बुरे तर, अच्छे से बुरी उसकी अच्छी सी चल रही है तो अचानक से बुरा वक्त आ जाए, यानी अच्छे से बुरा जो उसका फॉर्च्यून है उसमें जो बदलना है उसे पेरीपेटिया कहते हैं, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं। Ars Poetica is the most important critical work of, तो आर्स पोएटी पोएटिकल ये तो हॉरेस का है, जी हाँ, सीधा सीधा आंसर है हॉरेस। लॉन्ग जीनियस है नहीं, ओबिड है नहीं, वर्जिल है नहीं, तो हमारा हॉरेस है। चलिए, poetry was generally written in poetic diction by the, तो पोएटिक डिक्शन किसके द्वारा लिखी? The romantic poets, the Elizabethan poets, the Victorian poets, new classical poets. तो फिफ्टीन यानी पंद्रह नंबर का सही जवाब क्या होगा? तो देखिए जो पोएटिक डिक्शन है उसको किसने लिखा है? पंद्रह नंबर क्वेश्चन का सही जवाब हमें दीजिए आप। जी हाँ, ये न्यू क्लासिकल पोएट थे। पोएटिक डिक्शन जो है वो न्यू क्लासिकल पोएट्स के द्वारा लिखा गया है। सही जवाब हमारा डी है। The tragic comedy which is the product of the English theatre is one of the most monstrous, monstrous inventions that ever entered into a poet's thoughts. Whose view is this? तो ये किसके विचार थे? The tragic comedy which is the product of the English theatre, जो ट्रेजिक कॉमेडी है वो इंग्लिश थिएटर की उप, उपज है। One of the most monster invention, किस एक बहुत ज़्यादा खोज करने वाले ने entered into a poet's thought, जो कवि के विचारों में आती है। हुज व्यूज, किसके व्यू थे? वर्ड्सवर्थ के, अलेक्जेंडर पोएट के, जोसेफ एडिसन के, बेन जॉनसन के। तो सोलह का सही जवाब हमारा जो होगा वो होगा जोसेफ एडिसन। ठीक है, सिक्सटी नंबर में हम जोसेफ एडिसन के साथ जा रहे हैं। चलिए सत्रह नंबर देख लेते हैं। A critic says that Pope's essay on criticism is all stolen, name the critic. जो एक क्रिटिक कहता है कि जो पोप के एसे ऑन क्रिटिसिज्म है वो चुरा लिए गए, उस क्रिटिक का नाम बताइए। Cowley, T S Eliot, doctor Johnson, Lady M W Montagu, इन चार में से सही जवाब क्या होगा? सत्रह का सही आंसर, जी हाँ, ये लेडी एम डब्ल्यू मॉन्टेंग जो हैं इन्होंने ये बात कही थी। चलिए अठारह नंबर देख लेते हैं। Which of the following critics preferred Shakespeare's comedy to his tragedies. तो शेक्सपियर की जो कॉमेडी है उनको साथ में उनकी ट्रेजिडी को भी पसंद किया किसने? Doctor Johnson, Addison, Dryden, Pope. तो सही जवाब अठारह नंबर का क्या होगा? डॉक्टर जॉनसन, जी हाँ, ए इसका सही जवाब होगा। तो डॉक्टर जॉनसन जो क्रिटिक थे उन्होंने विलियम शेक्सपियर की जो कॉमेडीज़ थी, तो ट्रेजिडी और कॉमेडी जो कॉमेडीज़ थी वो ज़्यादा पसंद की। ठीक है, चलिए। I write in meter because I am about to use a language different from that of prose. Who says this? मैं मीटर का इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि मैं जो भाषा को प्रोज से जो गद्य है उससे विभिन्न करता हूँ, अलग करता हूँ, भिन्न करता हूँ। तो ये बात किसने कही है? शैली ने कही है, कीट्स ने कही है, कॉलेज ने कही है, वर्ड्सवर्थ ने कही है, किसने कही है? उन्नीस नंबर का सही जवाब क्या होगा दोस्तों? उन्नीस नंबर का सही जवाब होगा हमारा सी, एस टी कॉलेज ने कहा है ये, एस टी कॉलेज ने कहा है। Shelley's defence of poetry was a rejoinder to a Sidney's an apologies for poetry. तो इसका सही जवाब बीस का क्या होगा? Sidney's an apologies for poetry, Dryden's essay of dramatic poetry, doctor Johnson's preface to Shakespeare, Thomas Love Peacock's the four ages of poetry. बीस का यानी ट्वेंटी का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, इसका डी होगा, Thomas Love Peacock's the four ages of poetry. ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, twenty one. In whose opinion, किसके विचारों में, poetry is the most highly organised form of intellectual activity. Poetry is the most highly organised form of intellectually actual activity. ये टी एस इलियट का है, D H Lawrence, T S Eliot दो, ये डबल हो गया, डब्ल्यू बी ईट्स। इक्कीस नंबर में हम जाएंगे टी एस इलियट के साथ में। जी हाँ, यहाँ कुछ और था तो अभी अब अभी तो हमारे पास यही है, ठीक है, टी एस इलियट। इक्कीस नंबर में टी एस इलियट के साथ जा रहे हैं। Who is the author of the Sacred Wood? Sacred Wood जो पुस्तक है उसके राइटर कौन है? T S Eliot, H G Wells, Matthew Arnold, I A Richard. बाईस में टी एस इलियट है। <clears throat> The Secret of Wood T S Eliot की रचना है। जी हाँ, चलिए, who is the author of seven types of ambiguity? Seven type of ambiguity के राइटर कौन है? William Empson, William Hazlitt, Philip Sidney, Samuel Butler. तो इन चार में से तेईस का सही जवाब कौन सा होगा? विलियम एम्पसन जो है इन्होंने ही लिखा है सेवन टाइप्स ऑफ एम्बिगुटी। ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री का सही जवाब होगा, सही आंसर जो है वो हमारा ए होगा, William Empson. Poetry is the spontaneous overflow of powerful feeling. It takes its origin from emotions recollected in tranquility. That dash it is a written, it is written by. तो ये किसने लिखा है? T S Eliot, S T Coleridge, William Wordsworth, Matthew Arnold. देखिए टी एस इलियट ने लिखा नहीं है, Matthew sorry S T Coleridge ने भी नहीं लिखा है, मैथ्यू अर्नोल्ड ने लिखा है, तो ये विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा है। ठीक है, चलिए ट्वेंटी फाइव का सही जवाब क्या होगा? Which of the following critical work of Ben Jonson? Ben Jonson का इसमें सही क्रिटिकल वर्क कौन सा है? Reflections, Discoveries, Art of English Poetry, Defence of Poetry. Twenty five का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, डिस्कवरीज जो है बेन जॉनसन की रचना है। ठीक है, बाकी नहीं है इनमें से कोई उनकी रचना। What has Dryden to say about the observance of the three classical dramatic unities? जो तीन ड्रामेटिकल यूनिटीज हैं क्लासिकल की, उसके बारे में जॉन ड्राइडन क्या कहते हैं? He says that every dramatic should decide it for himself. He advocates their strict observance. He does not advocate their strict observance. He is silent about this issue. तो ए बी सी डी सही जवाब क्या होगा? छब्बीस का सही जवाब, जी हाँ, he does not advocate advocate their strict observance. C इसका सही जवाब होगा।
ठीक है, चलिए सत्ताईस नंबर देख लेते हैं। Dryden wrote an essay of dramatic poesy, is this an inter interlocution locution, an essay, a drama, a drama sorry none of these. तो सत्ताईस का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, एन इंटरलोकेशन था ये, एन इंटरलोकेशन। जी हाँ, जॉन ड्राइडन का जो an essay of dramatic poesy है वो एन इंटरलोकेशन है, इसका जॉनर एन इंटरलोकेशन। अट्ठाईस को देख लेते हैं। What does Sidney says about the observance of three dramatic unities in drama? He favors the observance of the unity of action only. Their observance depends upon the nature of the play concerned. They must be observed. It is not necessary to observe them. अट्ठाईस का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, they must be observed, C इसका राइट आंसर होगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का सही जवाब होगा वो सी होगा। Who is believed to be the pioneer of so called new criticism? तो ये डबल रिपीट क्वेश्चन हो गया, इसको ज़्यादा देखेंगे नहीं। जेसी रैंसम जो है, जे जॉन क्रो रैंसम जो है इसके राइटर हैं। Who wrote Shakespeare sonnet reconsidered? तो शेक्सपियर के जो सोनेट हैं उनको रिकंसीडर किसने किया है? William Empson, Stephen Spender, Samuel Butler, H G Wells. Thirty number यानी तीस नंबर का सही जवाब होगा doctor sorry Samuel Butler. Samuel Butler ने शेक्सपियर सोनेट का रिकंसीडर्ड लिखा है। ठीक है। What is the denouement या डेनोमा? डेनोमा क्या है? The climax in tragedy, the ending of a tragedy, the ending of a comedy, the climax in a comedy. इकतीस का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, डेनोमा जो होता है कॉमेडी का एंडिंग होता है। ठीक है। Who proposed that poets, thirty two यानी बत्तीस को देखते हैं। Who proposed that poets should be banished from the ideal repo repoy? Sir Thomas More in Utopia, Plato in the Republic, Aristotle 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 in Poetics, Sir Philip Sidney in Arcadia. तो सही जवाब क्या होगा? बत्तीस का सही जवाब जो है वो दोस्तों हमारा होगा प्लेटो इन द रिपब्लिक। ठीक है, थर्टी टू के जो सही जवाब होगा वो हमारा क्या होगा दोस्तों? ये रिपब्लिक है। ठीक है, पब्लिक रिपब्लिक गलत लिख गया था, ठीक है। चलिए थर्टी थ्री यानी तैंतीस नंबर देख लेते हैं। It is not rhyming and versing that make a poet no more than a long ground gown make an advocate, whose opinion is this? Shakespeare, Shelley's, Eliot, Sidney. तैंतीस का सही जवाब क्या होगा? क्या शेक्सपियर ने कहा है? किसके है? शैली का, इलियट का, सिडनी का, किसका है? तैंतीस में सही जवाब होगा फिलिप सिडनी। जी हाँ। Be Homer's works your study and delight, read them by day and mediate, meditate, sorry, meditate by night. Horace, Plato, Pope, doctor Johnson. चौंतीस का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, अलेक्जेंडर पॉप होगा इसका सही जवाब। पैंतीस नंबर देख लेते हैं। Who defines poetry as a criticism of life under the condition fixed for, for such a criticism by the laws of poetic truth and poetic beauty. तो ये बात मैथ्यू अर्नोल्ड ने, टी एस एलियट ने, कीट्स ने, शैली ने, किसने कही थी? पैंतीस नंबर का सही जवाब जी हाँ, मैथ्यू अर्नोल्ड ने ये बात कही थी। मैथ्यू अर्नोल्ड ने क्या कहा था? As a criticism of life under the condition fixed for such a criticism by the laws of poetic truth and poetic beauty. पैंतीस के बाद छत्तीस देख लेते हैं। Who said for art sake alone I would not face the toilet of writing a single sentence? T S Eliot, George Bernard Shaw, Tennyson, Wordsworth. ये बात छत्तीस नंबर क्वेश्चन के सही जवाब में क्या होगा? किसने कही है ये बात? जी हाँ, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कहा है, जी बी शाह ने कहा है ये बात। ठीक है, थर्टी सिक्स में हम जी बी शाह के साथ जा रहे हैं। थर्टी सेवन देख लेते हैं। In the life of which poet did doctor Johnson apply the term metaphysical school of poetry? Donne, Cowley, Milton, Thomas Gray. तो जी हाँ, अब्राहम कॉले जो थे, मेटाफिजिकल स्कूल की बात डॉक्टर जॉनसन ने कही है। ठीक है, जो लाइफ थी, जो जीवनी थी, बायोग्राफी जो थी, वो अब्राहम कॉले की थी। तो सैंतीस नंबर का सही जवाब जो होगा वो हमारा होगा B, Abraham Cowley. Dryden found English poetry brick and left it marble, who said? किसने कहा ये कि ड्राइडन ने जो इंग्लिश पोएट्री उसको एक ईंट की तरह पाया और उसे मार्बल बनाकर छोड़ा? एस टी कॉलेज ने कहा, डॉक्टर जॉनसन ने, मैथ्यू अर्नोल्ड ने, अलेक्जेंडर पॉप ने। किसने कहा? थर्टी एट का सही जवाब कौन सा होगा?
जी हाँ, 38 का सही जवाब होगा हमारा डॉक्टर जॉनसन। डॉक्टर जॉनसन ने ये बात जॉन ड्राइडन की जो जीवनी है उसमें कही है। How many principal source of sublimity are there according to Longinus? 4 sources, 5 sources, no definite numbers of sources, 3 sources. 39 का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, 5 सोर्सेस हैं। 5 सोर्सेज जो हैं वो प्रिंसिपल सोर्स हैं सबलिमिटी के, ये लॉन्जीनस ने कहा है ऑन सबलाइम में। Who is the critical that introduce the terms of flat character and round character? दोस्तों, फ्लैट करेक्टर और राउंड करेक्टर की बात किसने कही है? डी एच लॉरेंस ने, मैथ्यू अर्नोल्ड ने, टी एस इलियट ने, विलियम गोल्डिंग ने। जी हाँ, ये बात टी एस इलियट ने कही है। फ्लैट करेक्टर और राउंड करेक्टर के बारे में टी एस इलियट ने कहा है। ठीक है, चलिए दोस्तों, जाकिर न्यू English Teacher में जाकिर अली मिसलेनियस क्वेश्चन थे, ये English literature के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे, तो मैंने कहा चलिए आपकी सेवा में उपस्थित होता हूँ इन्हें लेकर। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है बार बार कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हैं, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, क्वेश्चन अच्छे लगे तो कमेंट ज़रूर करें। ठीक है, आपका कमेंट हमारे लिए एक, एक दृढ़ इच्छा शक्ति का काम करता है, हमारी जो ताकत है उसको बढ़ा देता है, हमारी जो एनर्जी है उसको बढ़ा देता है, हमारा एनर्जी लेवल को बढ़ा देता है। तो दोस्तों बिना किसी देरी के मैं आपसे विदा लूँ, तो बस यही इसी रिक्वेस्ट के साथ कि मिलते हैं हम नए वीडियो में। तो जाकिर न्यू English Teacher के सभी एस्पायरेंट को मैं एक बार फिर से विदा लेते हुए आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये शेयर कर दें, जिससे उन्हें तैयारी करने में कोई दिक्कत ना हो। हमारी तरफ से आपके लिए प्यारी सी भेंट इसी के साथ।